तो फरवरी के महीने में भी पहाड़ों पर बर्फबारी का दौर शुरू है और एक तरफ जहां पर्यटकों के चेहरे पर रौनक है, वहीं दूसरी तरफ स्थानीय लोगों की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। चलते चलते ये रिपोर्ट देखिए।
कई सालों के बाद इस बार जमकर बर्फबारी हुई है। बर्फबारी का दौर अब भी जारी है। जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, Himachal प्रदेश के पहाड़ों पर अब भी बर्फ गिर रही है, जिससे ठंड से छुटकारा नहीं मिल रहा है। Himachal प्रदेश के ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फ गिरने के बाद चारों ओर बर्फ की मोटी चादर जमा हो गई है। पेड़, पहाड़, मकान की छतें सब बर्फ से ढक गए हैं। धूप निकलने के साथ ही बर्फ पिघल रही है, जिससे ठंड और बढ़ गई है। हालांकि मौसम सुहावना है, खिली धूप में लोग घरों से निकलकर चहलकदमी करते नजर आ रहे हैं, लेकिन इस पर भी ठंड इतनी है कि लोगों को आग जलाकर हाथ तापना पड़ रहा है। खासकर मजदूरों को बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है।
इस साल बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ गई है, 3-4 बारी बर्फ़ पड़ गई है, तो काम करने में बहुत दिक्कत आ रही है। तो बीच बीच में काम करते हैं, फिर काम आग सेकते हैं, फिर चले जाते काम करने। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी।
बहुत दिक्कत आ रही है। हम तो नेपाल से आ रखा ये नौकरी करने के लिए, पैसा कमाने के लिए मजदूर आ रखा। यहाँ अभी साल बहुत बर्फ गिर गई, काम करना मुसीबत हो गई ना। तब आग से की बैठ रखा, ऐसे में खाना खाना की भी मुसीबत हो रखा।
मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि Himachal प्रदेश के ऊंचाई वाले इलाकों में और बर्फ गिरेगी। फिलहाल तापमान में 2 से 3 डिग्री तक गिरावट आ गई है। मौसम विभाग के मुताबिक इस बार ठंड ने पिछले कई साल के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। पिछले 24 घंटे में ही पारा 3 से 4 डिग्री लुढ़का है। किन्नौर में तापमान -8 डिग्री रिकॉर्ड किया गया, जबकि डलहौजी में -1 डिग्री तापमान रहा। लाहौल स्पीति में ताजा बर्फबारी के बाद स्थिति फिर खराब हो गई है। बर्फबारी के बाद लाहौल स्पीति में पहाड़ फिर बर्फ से ढक गए हैं। लाहौल स्पीति में तापमान -13 डिग्री के आसपास है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले समय में ठंड से राहत मिलने वाली नहीं है।